आप में से एक भाई ने काफ़ी अच्छा सवाल किया था कि भाई Blogger के ऊपर अगर हम AdSense approval लेने चाहें तो उसके इस पर अगर blogspot domain है या फिर कोई Custom Domain है तो उसके ऊपर कितना पुराना होना चाहिए हमारा Domain, उसके बाद हमें AdSense approval मिल जाएंगे। तो इसी कमेंट की वजह से हमने इस टॉपिक को कवर करने की कोशिश किया। प्लीज़ क्या आप बता सकते हैं अगर मेरा Domain एक मंथ ओल्ड हो तो AdSense के लिए अप्लाई कर सकते हैं? सबसे पहले thank you so much इतना अच्छा एक कमेंट करने के लिए जो हर एक पहली दफ़ा हर एक Blogger के मन में होते हैं। तो इन सारे चीज़ों को मैं आपके दिमाग से दूर करूंगा और जितने भी डाउट है वो सारे के सारे क्लियर कर दूंगा। और जितने भी बात मैं आपको बताऊंगा, मेरा आठ साल में मैंने अपने यूट्यूब और ब्लॉगिंग जर्नी में जितने भी एक्सपीरियंस किया वो सारे के सारे चीज़ इस टॉपिक को लेकर आपके साथ शेयर करूंगा। और PC Grabber channel आपके लिए एक तोहफा हो सकते हैं। मेक श्योर गाइस इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि यहाँ पर मैं जितने भी बात आपको बताता हूँ वो मैंने ऑब्जर्व किया, वो मैंने देखा है। तो देखो भाई, सीधी सी बात है, सबसे पहले ये एक चीज समझ लो कि भाई Blogger के जो Domain है वो blogspot.com है और जो Custom Domain होते हैं वो बस आपके नाम के साथ डॉट कॉम या फिर dot in, dot X Y Z कुछ ऐसे आते हैं। अब Google AdSense के लिए अगर आप इस दोनों Domain के ऊपर approval लेने जाओगे तो एक एडवांटेज आपको Custom Domain के ऊपर रहते हैं। Google AdSense team जब आपके ब्लॉग को देखते हैं तो अगर आप एक टॉप लेवल Domain ले जाकर मतलब आपने साइट को रिव्यू करते हैं, चाहे वो डॉट इन हो गए चाहे वो डॉट कॉम हो गए, तो AdSense टीम जब देखते हैं तो उनको लगता है कि भाई आप अपने काम को लेकर सीरियस है, इसी वजह से इसके ऊपर पैसे इन्वेस्ट किए हैं। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। और एक बेनिफिट है जो कि हमने पिछले वीडियो पे बताया था, डॉट कॉम Domain और blogspot dot com domain के अंदर Blogger के लिए क्या अंतर है, तो आई वाला बटन पे वो वीडियो मैं दे दूंगा, उस वीडियो को आप लोग चेकआउट कर सकते हो। और अगर पॉसिबल हुआ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उसका लिंक भी मैं दे दूंगा। अब देखिए गाइस, यहाँ पे एक चीज आपको मानना पड़ेगा, अगर आप डॉट कॉम वाला Domain के साथ जाओगे तो उस केस पर blogspot.com पे जितने भी ट्रैफिक आपको आएंगे उससे कई गुना ज्यादा आपके नॉर्मल Custom Domain के ऊपर आएंगे। तो अगर आपके साइट में ट्रैफिक आ रहा है तो उस केस पर AdSense आपको जल्दी approval दे देते हैं। अब ये गई आपके ब्लॉगस्पॉट और डॉट कॉम मतलब Custom Domain के अंतर, मैंने छोटे शब्दों में बता दिया। अब बात करते हैं डेज की, मतलब कितना पुराना होना चाहिए ताकि आपको AdSense approval दे दे। तो इस केस पर अगर कोई भी बंदा सवाल करेंगे Google से तो Google के जितने भी एक्सपर्ट्स है वो लोग क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए एक भाई ने यहाँ पे सवाल किया था मार्च 11 2023 के, hi I buy a new domain and connect with old Blogger blog then I can apply direct to AdSense. तो कहने का मतलब ये है मैंने एक Domain खरीदा है और वो Domain ब्लॉग के साथ Blogger के साथ डायरेक्टली कनेक्ट किया, क्या मैं इसके लिए AdSense पे approval कर सकता हूँ? I some people says that six month old website required for AdSense approval, is there any AdSense policy for blog age, if yes then What AdSense look blog age और Domain एज। तो बेसिकली इनका कहने का मतलब ये था कि भाई मैंने किसी के पास सुने हैं कि भाई छः महीना आपका ब्लॉग पुराना होना चाहिए, उसके बाद ही आप AdSense के लिए अप्रूवल के लिए रिव्यू पे भेज सकते हैं। तो देखिए पहले ऐसे मतलब नियम थे, बहुत पहले थे कि भाई अगर आप blogspot.com वाला Domain approval लेने जाओगे तो आपको छः महीना पुराना ब्लॉग होना चाहिए। अब ऐसी बात नहीं है, अब ले सकते हो। यहाँ पर क्या बताया Google के जो एक्सपर्ट हैं, यहाँ पर देखिए डायमंड प्रोडक्ट एक्सपर्ट है Google के, ठीक है। तो इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए बेसिकली हम बैक करेंगे एंड बैक करके यहाँ पर बता देते हैं there is no specified age to stand any chance of AdSense a site needs to offer truly and new original content, rank well in search and receive recent visitors number, new site by default don't have that. अब यहाँ पे क्या छुपा हुआ है, इनके बातों के अंदर सारे सवाल के जवाब छुपा हुआ है। क्या है भाई, यहाँ पर देखिए AdSense का कोई भी मतलब नहीं है कि आपके साइट कितना पुराना है, आपके Domain कितना पुराना है। AdSense क्या है ना, ये चाहते हैं, देखिए AdSense approval लेने के लिए AdSense चाहते हैं कि भाई आपके साइट के ऊपर अलग अलग विजिटर्स आए, मतलब अच्छा खासा विजिटर नंबर रहे और आपके साइट जो है वो सर्च पर रैंक करे, मतलब Google सर्च से आपको व्यूज मिले, ट्रैफिक मिले। तो इन्होंने लास्ट में बताया new site, new site by default don't have that, यानी जो नए साइट होते हैं बाय डिफॉल्ट उनके पास ये सारे चीज नहीं रहते हैं, तो इसी वजह से उनको अप्रूवल लेने में टाइम लग जाते हैं। अगर आपके सवाल ऐसा है कि आपके Domain एक महीना पुराना है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास ट्रैफिक है और आपके कंटेंट सही है, आप Google AdSense पॉलिसी को मान रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आप रिव्यू पे भेज सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर और एक एक्सपर्ट जो कि है गोल्ड प्रोडक्ट एक्सपर्ट, जो कि Google का ही है, यहाँ पर ऐसी कोई चीज मेंशन नहीं की गई है। There no documented figure, you is to need minimum of six month of original content and that still a good reasonable value to accept. Would you want to advise or a new site or one that's established over six to twelve months minimum and has original useful content with many hundreds of daily visitors from search engine? It's a business program. It would be bad business to allow loads of new sites with no genuine value to the advertiser customer like myself. तो यहाँ पे क्या बताए हैं, हालांकि ये छः महीने की बात कर रहे हैं और ये देखिए need to minimum six month of original content. तो मैंने जैसे कि आपको बताया था पुराने दिनों पे बहुत पहले ऐसा होता था, ये 2020 के पोस्ट है, लेकिन यहाँ पे नीचे इन्होंने जितने भी चीज़ मेंशन किया कि आपके पास लगभग दिन के 100 ट्रैफिक होना चाहिए, वो भी सर्च इंजन से आए Google के। और दूसरी चीज़ यहाँ पर इन्होंने जो बात बताया, अगर ये आप सुनोगे तो आपको एक्चुअल ब्लॉगिंग के जो मतलब मतलब है AdSense क्या चाहते हैं, AdSense आखिरकार जो चाहते हैं यहाँ पर इन्होंने वो बता दिया। तो यहाँ पे साफ साफ कह दिया ये एक बिजनेस प्रोग्राम है। इसको समझने के लिए मैं आपको और भी अच्छे तरीके से समझाता हूँ। कसम से ये वीडियो को अगर ध्यान से देख रहे हो तो इसके बाद ना आपके दिमाग में ये AdSense approval क्यों नहीं मिलते हैं, कैसे ब्लॉग बनाना चाहिए, इन सारे चीज़ों को लेकर कोई भी कोई भी आपके पास और एक भी सवाल नहीं रहेंगे। ध्यान से समझना, मैं आपको जितने भी चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से समझना। मानो ये आपके जो है ये आपके ब्लॉग पोस्ट है, ठीक है, इसके अंदर आप लोग जो है अपने ब्लॉग पोस्ट डाल के रखे हो, मतलब ये आपके वेबसाइट है। अब यहाँ से एक रोड इधर गए और यहाँ से एक रोड इधर गए। अब आपको और भी आसानी से समझाने के लिए और एक रास्ता हम बनाएंगे जो कि इधर से आएंगे और बेसिकली ये जो है ये सोशल मीडिया होंगे एस, ठीक है, सोशल मीडिया एस, और ये जो होगा ये ऑर्गेनिक होगा ओ। मेरा कहने का मतलब है आपके Blogger के ऊपर एक सोशल मीडिया से ट्रैफिक आ रहे हैं और ये एक ऑर्गेनिक से आ रहे हैं। अब मैं आपको बोलूंगा सोशल मीडिया से आपके पास अगर ज्यादा ट्रैफिक आ रहे हैं, मतलब दिन के 300 ट्रैफिक आपके सोशल मीडिया के आ रहे हैं, वहीं पर आपके ऑर्गेनिक ट्रैफिक दिन में 10 करके आ रहे हैं, तो उस केस पर Google आपके Blogger के ऊपर ऐड चला रहे हैं। मानो ये Google है, मतलब AdSense है, ये आपके Blogger के ऊपर ऐड चला रहा है, कहीं पर भी ये अपने ऐड को रन कर रहे हैं। अब सोशल पे आपने शेयर किया था, ये जितने भी लोग आपके वेबसाइट के ऊपर आए हैं वो अपने पर्पस से नहीं आए हैं, आपने उसको खींचकर यहाँ पर लाने के लिए मजबूर कर दिया, इसी वजह से वो लोग यहाँ पे आए हैं। और जितने भी ऑर्गेनिक लोग आए हैं वो ढूंढते हुए आए हैं, मतलब उनको वो चीज जरूरी है, इसी वजह से वो आपके Blogger website के ऊपर जा रहे हैं। अब ये चीज और भी अच्छे तरीके से समझने के लिए मैं आपको एक चीज कहूंगा, आपने पूरे दिन भर जो भी करते हैं, आपके चाहे आप मोबाइल के अंदर कुछ भी चीज को देख रहे हैं, मानो आप अपने मोबाइल के अंदर कोई भी मूवीज को देख रहे थे, मूवीज को ढूंढ रहे थे, तो कोई भी वेबसाइट के ऊपर आप जाएंगे तो उस केस पर Google आपके पास मूवीज रिलेटेड ऐड चलाएंगे, ठीक है, मतलब Google आपके नीड्स को समझते हैं, इसी वजह से उस टॉपिक के ऐड आपके वेबसाइट के ऊपर रन करते हैं। अब मेरा कहने का मतलब कुछ और है, मैं ये कहना चाहता हूँ, मानो यहाँ पर जितने भी ट्रैफिक आपको सोशल मीडिया से आ रहे थे उनको तो आप शेयर करके खींच के लेकर आ रहे हो, तो वो यहाँ पर आके ना रुकेंगे नहीं। और ये जितने भी लोग हैं इनका नीड अलग अलग है, ठीक है, अलग अलग लोग हैं, इनको पता भी नहीं है ये लोग क्या चाहते हैं, ये आपको पता भी नहीं है। मतलब समझो यहाँ पर जो लोग था वो सारा दिन मूवीज के बारे में सर्च किया, यहाँ से जो लोग आ रहे हैं वो सारा दिन सॉफ्टवेयर के बारे में सर्च किया, यहाँ पर जो लोग आ रहे हैं वो सारा दिन कुछ गेम के बारे में सर्च किया। लेकिन एक चीज और भी अच्छे तरीके से समझो, मानो यहाँ पर ऑर्गेनिक सर्च से जितने भी विजिटर आपके पास आ रहे थे वो आपके कोई भी एक पोस्ट को टारगेट करके आ रहे हैं, या फिर आपके Blogger website के एक नीच है, मतलब टेक्निकल वेबसाइट है तो टेक्निकल चीजों को वो टारगेट करके यहाँ पे आ रहे हैं। तो ये ऑर्गेनिक वाला बंदा अगर आप तक पहुंच रहे हैं तो इसका मतलब ये है वो पहले से ये चीज ढूंढ रहे थे, ढूंढते ढूंढते आप तक पहुंच गए। तो इससे पहले Google समझ जाता है ये बंदा ढूंढ क्या रहे हैं, तो उसके रिलेटेड यहाँ पे ऐड चलाने लग जाते हैं Google. तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे, मतलब यहाँ पर जितने भी लोग आएंगे वो अपने काम के लिए आएंगे, उनके सामने अगर उस रिलेटेड ऐड आएंगे तो वो ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे और वो जैसे ही ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे इससे क्या होगा, आपका भी फायदा होगा, AdSense जो है उसका भी फायदा होगा और जो ऐड चला रहे हैं, जो कंपनीज ऐड दे रहे हैं उनका भी फायदा होगा। अब आप लोग समझ गए होंगे आखिरकार Google क्यों डिमांड करते हैं कि भाई आपके पास ऑर्गेनिक ट्रैफिक होना चाहिए। तो यही थी सारी बातें भाई, ऐसी कोई बात नहीं है कि भाई आपके पास Domain इतना पुराना उतना पुराना होना चाहिए। आप कुछ भी कर लो भाई, आपके जो website है उसके अंदर कुछ वैल्यूएबल कंटेंट होने चाहिए, वहां पर आपको कुछ ऑर्गेनिक ट्रैफिक आना चाहिए, उसके बाद ही आपको Google AdSense approval देंगे। अब approval लेने के लिए बहुत सारा क्राइटेरिया है, बहुत सारा चीज है। यहाँ पर Google साफ साफ कहते हैं कि अकाउंट approval प्रोसेस, यहाँ पर देखिए अकाउंट approval प्रोसेस कहीं पर भी ये लोग नहीं बताते हैं कि भाई इतना पुराना आपका वो होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये चीज ना ये लोग नहीं बताते हैं। यहाँ पर बता दिया अकाउंट approval के लिए क्या किया यहाँ पर ये लोग आपसे मांगेंगे और साइट approval के लिए आपको AdSense प्रोग्राम पॉलिसीज को फॉलो करना है, तो दो से चार हफ्ता आपको approval के लिए लग सकते हैं। तो इतने सारे चीज हैं और इस बारे में मैंने डिटेल में Google क्या क्या कहते हैं मैंने बता रखे हैं, वो वीडियो अभी आई बटन पर आ रहा होगा जहां पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। तो आप लोगों के सवाल का आंसर ये है भाई, पुराना आपका Domain नहीं होना चाहिए, आपके ब्लॉग पुराना नहीं होना चाहिए, आपके कंटेंट अच्छा होना चाहिए, आपके पास ट्रैफिक होना चाहिए। और जितने भी ट्रैफिक है वो ऐसे मैंने, मैंने जैसे कि यहाँ पर देखो मेरे ब्लॉग के ऊपर यूट्यूब से सबसे ज्यादा ट्रैफिक आ रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको ये जो चीज़ है Google यहाँ से आपको ट्रैफिक होना चाहिए। हालांकि ये हमारा बस बेकार का website है, मतलब इसके ऊपर आपको सिखाने के लिए कुछ चीज़ डाउनलोड के लिए देते हैं, वो सारी चीज़ यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं, तो इसी वजह से ये साइट को हमने बनाए थे। देखिए PC grabber चैनल के ऊपर हम जितने भी सीखे हैं, जितने भी ऑब्जर्व किए हैं, जितने भी देखे हैं, वो सारे के सारे चीज़ एज इट इज आपके साथ शेयर करते हैं। मेक श्योर गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, हमें सपोर्ट करना, ताकि इन फ्यूचर मैं भी मोटिवेट हो जाऊँ आपके लिए ऐसी तगड़े कंटेंट टाइम लेकर एकदम सोच समझ कर बना पाऊँ। आपके लिए एक तोहफा है, ये देखिए मोटिवेशन करके एक प्लेलिस्ट है, इसको जरूर चेकआउट करना। और AdSense का सेटअप सॉल्यूशन है, Blogger सर्च कंसोल के एरर के बारे में वीडियो है, ए टू जेड एकदम जीरो से लेकर लास्ट तक वेबसाइट डिजाइनिंग के बारे में यहाँ पर वीडियो है। और हाँ, Blogger के ऊपर अगर आप टेम्पलेट चाहते हैं प्रीमियम, तो यहाँ पर मैंने दो तीन वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है अलग अलग टेम्पलेट के ऊपर, उसको आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मेक श्योर हमें सपोर्ट करना, सब्सक्राइब जरूर करना, यह चैनल आपके लिए एक तोहफा हो सकते हैं। PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, email address, bank details कुछ नहीं मांगते हैं। ऐसे चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे या फिर ईमेल पे मत डाला करिए।